मॉर्निंग एवरीवन, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास एट्थ का जो चैप्टर हमारा है, ट्वेल्थ चैप्टर है, उसकी एक्सरसाइज जो है 12.1 एक्सरसाइज, उसका क्वेश्चन नंबर जो फोर है उसको हम इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। तो ये इसके दो पार्ट दे रखे हैं। क्वेश्चन नंबर जो फोर है हम यहाँ दिखा रहा हूँ वीडियो में, ये evaluate first part and second part, तो दोनों ही मैं इस वीडियो में समझाने की कोशिश करूँगा। तो पहला वाला पार्ट लिख रहे हैं, एट की पावर माइनस वन इंटू फाइव की पावर थ्री अपॉन टू की पावर माइनस फोर दे रखा है, ठीक है। इवेल्युएट करना है, इसको सॉल्व करके इसका आंसर निकालना है। तो जो पहला स्टेप हमारा जो होता है वो आप लोग को ध्यान देना चाहिए कि इन क्वेश्चंस में जो पावर जो है माइनस की है उसको प्लस की करना है। जैसे कि एट की पावर वन है, इसको प्लस करना है, और इसको जो माइनस की है टू की पावर फोर माइनस का इसको प्लस करना है। तो पहला स्टेप क्या होता है, पावर प्लस में कैसे होगी, ये जो एट ऊपर है ये नीचे आ जाएगा, ये टू जो है इसकी पावर फोर है ये ऊपर चला जाएगा। देखो तो ये ऊपर चला जाएगा, टू की पावर हो जाएगा, प्लस का फोर ऊपर चला जाएगा, और ये एट की पावर माइनस वन का ये नीचे आ जाएगा, और ये यहाँ पर है प्लस का, तो ये फाइव की पावर थ्री हमारा यही रह जाएगा, ठीक है। ओके, पहला स्टेप आपको समझ आ गया होगा। इसके बाद आप इस क्वेश्चन को फॉर्मूला जो आइडेंटिटी है उसके साथ भी कर सकते हैं, और आप इसको विदाउट आइडेंटिटी के साथ भी कर सकते हैं, ठीक है। जो विदाउट आइडेंटिटी वाला है वो मेथड मैं आपको बताता हूँ पहले, उस मेथड से कैसे होगा। उससे क्या होगा कि इसको टू की पावर फोर है तो टू को आप फोर बार लिख लीजिए यहाँ पर, two into two into two into two, ठीक। उसके बाद फाइव हमारा अकेला है, इसको भी आप फाइव कितनी बार, थ्री बार लिख लीजिए, five into five into five, okay. क्योंकि इसमें मेंशन नहीं है आइडेंटिटी यूज़ करनी है तो इसमें खाली इवैल्यूएट लिखा, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर ये एट की पावर माइनस लिखा था, ये क्या आ जाएगा प्लस, नीचे आके क्या आ जाएगा प्लस, मैंने ये माइनस लिखा था तो ये गलत था, ठीक है। ये नीचे आके क्या होगा प्लस हो जाएगा, ओके। एट की पावर वन है तो एट को हमने एक बार लिख लिया, ठीक। अब देखो हमें पता है कि जो जो एट होता है वो इसके टेबल में कटेगा, टू के टेबल में, सो टू वन जा टू फोर जा, फिर से टू वन जा टू टू जा फोर, टू वन जा टू वन जा कट गया, ठीक। ये दो तीन टू से हमारा एट पूरा कट गया है, हमारे पास बचे हैं टू फाइव फाइव फाइव, तो इनकी मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, ठीक है। इन दोनों की मल्टीप्लाई करी, टू फाइव या टेन, ठीक है। तो आप इसको यहाँ लिख सकते हैं टू फाइव या टेन और फाइव फाइव जा कितना हो गया ट्वेंटी फाइव हो गया। अब इन दोनों की मल्टीप्लाई करोगे तो आपका कितना आएगा, ये आएगा टू फिफ्टी, आपका क्या आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो टू फिफ्टी आंसर आ गया। ये तो था हमारा बिना फॉर्मूलों के। अगर आप इसको फॉर्मूलों के साथ करना चाहते हैं तो इसी मेथड को हम फॉर्मूलों के साथ कर सकते हैं। हम यहाँ से क्वेश्चन उतार लेते हैं। माइनस एट की power minus one into five की पावर थ्री अपॉन टू की पावर माइनस फोर दे रखा था, ठीक है। अगर हम इसे फॉर्मूलों के साथ करना चाहते हैं तो फॉर्मूलों के साथ हम कर सकते हैं, बट उसमें क्या करना पड़ेगा आपको, थोड़ी सी उसमें जो है मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है। इसको हमें क्या बनाना पड़ेगा, इसको फॉर्मूलो फॉर्मूले जैसा ही बनाना पड़ेगा। जैसे एट दे रखा है और यहाँ इसकी पावर क्या दे रखी है, माइनस का वन दे रखी है, और यहाँ इसकी पावर माइनस का फोर दे रखी है टू की। तो पहले आप क्या कर सकते हैं, इसकी पावर को पावर को आप प्लस करना चाहते हैं तो प्लस कर लिए, उसके बाद आप आइडेंटिटी लगा सकते हैं, ठीक है। तो चलो इसको पावर प्लस करते हैं। पावर प्लस करने का मेथड सेम है, ये ऊपर चला जाएगा, टू की पावर ऊपर चला जाएगा और एट की पावर वन नीचे आ जाएगा और ये हमारा फाइव की पावर थ्री यहाँ आ जाएगा, ठीक है। इंटरचेंज करने से, ऊपर नीचे करने से पावर प्लस हो जाती है। अब टू की पावर फोर है, इसको जो है हमारा एट, इसको हमें टू की फॉर्म में बनाना है। तो कैसे बनेगा, पहले ऊपर वाला तो ऐसे आ जाएगा, टू की पावर फोर आ जाएगा, नीचे वाला फाइव की पावर थ्री आ जाएगा, ये बनेगा टू की पावर कितना थ्री, क्योंकि अगर हम टू को थ्री बार लिखेंगे तो हमारा एट आता है, क्योंकि आपको पता है two into two into two, two two जा फोर, फोर टू जा एट, तो इसको हम टू की पावर थ्री भी लिख सकते हैं। अब देखो ये जो देखो इनके दोनों के टू टू सेम है, बेस सेम है, तो आपने हम लोगों ने एक आइडेंटिटी पढ़ी होगी, ए की पावर एम अपॉन ए की पावर एन, इसका क्या होता है, ए की पावर एम माइनस एन। ये जो आइडेंटिटी है, जैसे इसमें ए सेम है, पावर दोनों की अलग अलग है, तो ये क्या हो जाएगा, जब डिवाइड में होती है तो पावर क्या माइनस हो जाती है। तो ये हम आइडेंटिटी हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो ये क्या होगा हमारा, टू की power four minus three into five की पावर थ्री, तो ये हो जाएगा हमारा टू की पावर फोर, तो माइनस करके फोर में थ्री माइनस करेंगे तो वन बच जाएगा और फाइव की पावर थ्री बच जाएगा, ठीक। अब इसको सॉल्व कर लीजिए आप, ये थ्री हो जाएंगे, फाइव इसको लिख सकते हैं टू इंटू इसको फाइव को five into five into five, इन दोनों की मल्टीप्लाई करी तो हमारा क्या आ गया टेन, और इन दोनों की मल्टीप्लाई करी हमारा ट्वेंटी फाइव आ गया, ठीक। अब इन दोनों की मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर फिर से आएगा टू फिफ्टी आ जाएगा, ठीक है। आंसर आपका सेम आएगा, फॉर्मूले से कर लीजिए या बिना फॉर्मूले से कर लीजिए, वो आपकी मर्जी है। इसके बाद इसका जो सेकंड पार्ट है उसको मैं उतार ले रहा हूँ, उसको मैं करता हूँ सॉल्व। सेकंड जो पार्ट है इसका वो है हमारा फाइव की पावर वन इंटू टू की पावर वन इंटू सिक्स की पावर वन दे रखा है, ठीक है। तो इस फॉर्मूले वाले पार्ट, इस वाले क्वेश्चन को भी हम आ, कर सकते हैं सिंपली, आइडेंटिटी के साथ भी आप कर सकते हैं और बिना आइडेंटिटी के साथ भी आप कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। तो इसको पहले जो माइनस साइन है उसको प्लस करना है, तो ये क्या आ जाएगा वन अपॉन फाइव इंटू ये भी वन अपॉन टू हो जाएगा और ये भी क्या आ जाएगा वन अपॉन सिक्स, ठीक है। अब ये मल्टीप्लाई में है सारे, तो हम इसमें क्या कर लेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे अंदर वाले, इन दोनों क्या हो जाएगा वन इंटू वन वन हो जाएगा, फाइव टू जा टेन हो जाएगा इंटू वन अपॉन सिक्स, इन दोनों की मल्टीप्लाई जाएगी वन इंटू वन फिर वन हो जाएगा और टेन इंटू सिक्स कितना हो जाएगा सिक्सटी हो जाएगा। ये आपका क्या आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये वाला सिंपल था और ये वाला थोड़ा सा लेंथी था।
ओके, अगर आपको कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ ना भूलें। चैनल में बहुत सारी वीडियोस हैं तो प्लेलिस्ट का आप लोग बेनिफिट उठा सकते हैं। प्लेलिस्ट पे जाइए, अपनी क्लास देखिए, चैप्टर देखिए और आसानी से आप लोग अपनी वीडियो ढूंढ सकते हैं। ठीक है, तो बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, जिसमें कि नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए bye bye, see you again, take care.